हाय फ्रेंड्स, वीडियो शुरू होने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you.
स्वागत है आपका अपने YouTube channel Shukla tricks and information में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग राष्ट्रीय गौरव एवं पर्यावरण के टॉप 50 क्वेश्चंस जानेंगे, जो कि आप किसी भी यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हो, आपके लिए इम्पोर्टेंट है। आप उसको पढ़ लेंगे तो ज़रूर आप लोग अच्छे नंबर्स ला सकते हैं। ठीक है, तो उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट रहेगी आपकी यूनिवर्सिटी रिलेटेड या फिर कोई भी ट्रिक्स जो आपके लिए महत्वपूर्ण होगा वो हम लोग आपको अवेलेबल कराएंगे। उससे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है। और एक चीज़ कि हम लोग बहुत ही जल्द और लगभग कल से ही हम लोग bsc, Ba सबके मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं अपने चैनल पे अपलोड करने वाले हैं। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर करें, तभी आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगा हमारे लिए, क्योंकि हमको मोटिवेट मिलेगा कि हाँ ये स्टूडेंट हैं जिनके लिए हम ये वीडियो अपलोड कर रहे हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और राष्ट्र गौरव के जो हैं वो टॉप 50 क्वेश्चंस देख लेते हैं आंसर के साथ। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, ओजोन परत के क्षरण का कारक क्या है? तो फिर देख सकते हैं यहाँ पे ओजोन परत संरक्षण दिवस 16 सितंबर। तो आगे देख सकते हैं दूसरा क्वेश्चन जो है, ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? तो ये जो दूसरा क्वेश्चन है, ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? तो ओजोन परत जो है समताप मंडल में पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, तो दूसरे क्वेश्चन का आंसर होगा समताप मंडल में। तीसरा क्वेश्चन है, पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पर्यावरण दिवस जो है वो आपका 5 जून को मनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। इसके बाद आते हैं चौथे क्वेश्चन में, सुपरसोनिक, जो कि सुपरसोनिक होती है उसकी चाल कितनी होती है? तो उसकी चाल जो होती है ध्वनि से अधिक उसकी चाल होती है। जो सुपरसोनिक होती है उसकी चाल हमारे ध्वनि जो होती है उससे अधिक कहीं होती है। फिर पाँचवें नंबर पे आ जाएंगे। पाँचवें नंबर पे है, गैस त्रासदी से संबंधित भारतीय नगर कौन सा है? तो ऐसा कौन सा भारत का नगर है जो गैस त्रास त्रासदी जो होती है उससे रिलेटेड है? तो आपका आंसर हो जाएगा भोपाल। भोपाल जो है वो गैस त्रास त्रासदी से संबंधित है। ठीक है, इसके बाद आप देख सकते हैं भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? यहाँ पे उसी रिलेटेड एक क्वेश्चन है कि भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? तो यहाँ पे आंसर देख सकते हैं कि 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल गैस त्रासदी हुई थी। 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी।
फिर इसके बाद आ जाते हैं आगे, भोपाल गैस त्रासदी में कौन सी गैस लीक हुई थी? फिर वहीं से क्वेश्चन उठ रहा है, तो भोपाल गैस त्रासदी में कौन सी गैस लीक हुई थी? तो इसका आंसर है मिथाइल आइसोसाइनेट। मिथाइल आइस आइसोसाइनेट जो गैस थी यही लीक हुई थी, ठीक है। शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। इसके बाद आ सकते हैं हम लोग नौवें क्वेश्चन पर, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्य कार्य कार्यालय कहाँ है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका आंसर होगा जिनेवा में। जो ये क्वेश्चन है नौवां नंबर, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय जिनेवा में है, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं आगे, सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? तो सूर्य के सबसे निकट का जो ग्रह है वो बुध है, ठीक है दोस्तों। तो जो सूर्य का सबसे निकट ग्रह है वह बुध है। और फिर यहाँ पे आगे देख सकते हैं ग्यारहवें नंबर पर जो आपका क्वेश्चन है, किस ऊर्जा स्रोत पर भविष्य में पूर्ण रूप से निर्भरता होगी? तो इसमें पूछा गया है कि कौन सा ऊर्जा स्रोत है जिस पे भविष्य में पूर्ण रूप से निर्भरता होगी। तो आपका आंसर होगा सौर ऊर्जा, क्योंकि आपको पता होगा कि इस समय सौर ऊर्जा ही ज़्यादा बिक रहे हैं, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं, अपना भोजन स्वयं निर्माण करने वाले घटक को क्या कहते हैं? इसमें पूछा गया है कि बारहवें नंबर पर जो अपना भोजन स्वयं उत्पादन करते हैं, उनका निर्माण करते हैं, तो वो घटक क्या कहलाएंगे? तो यहाँ आप देख सकते हैं उसको उत्पादक कहेंगे, ठीक है। इसके बाद तेरहवें नंबर पे आ जाते हैं, मगरमच्छ परियोजना कब प्रारंभ हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौहत्तर में। मगरमच्छ परियोजना उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में प्रारंभ हुई थी, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं वायु प्रदूषण में कौन सी बीमारी उत्पन्न होती है? अगर वायु प्रदूषण हो गया तो इसके द्वारा हमें कौन सी बीमारी हो सकती है? तो आपके आंसर होंगे अस्थमा, वेरी सिंपल। फिर इसके बाद आ जाते हैं प्राकृतिक गैस की दृष्टि से विश्व का सबसे धनी देश कौन सा है? तो यहाँ पे देख सकते हैं जो विश्व का सबसे धनी देश है आप देख सकते हैं यहाँ पे रूस है, ठीक है दोस्तों। और कितना है आपको दिख ही रहा होगा। इसके बाद आ जाते हैं अगले क्वेश्चन सोलहवां, डी डी टी क्या है? डी डी टी क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा कीटनाशी है, ये कीट को मारता है। तो डी डी टी क्या है? कीटनाशी है। सत्रहवें नंबर पे आ जाएंगे, भारतीय वन्य जीव बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसमें पूछा गया कि भारत का जो वन्य जीव बोर्ड है उसका स्थापना कब हुआ था? तो आंसर आपके हो जाएंगे उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे देख रहे होंगे। फिर इसके बाद अठारहवें नंबर पे आ जाते हैं, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? ये हम लोग बहुत छोटे होंगे तब से ही पढ़ते आ रहे हैं कि भारत का जो सबसे ऊंचा बांध है वो टिहरी बांध है। कौन सा बांध है? टिहरी बांध है। इसके बाद आ जाते हैं आगे, आ, ये तो मान लीजिए आपका हो गया यहाँ पे उन्नीसवें नंबर पे कान्हा अभ्यारण्य में मुख्य संरक्षक जानवर कौन सा है? जो कान्हा अभ्यारण्य है वहाँ में मुख्य संरक्षक कौन है? तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि चीता है, ठीक है। इसके बाद बीसवें नंबर पे आ जाते हैं, रेडियो सक्रिय खनिज है, रेडियो सक्रिय खनिज है, ये कहाँ का खनिज है? तो उसके बाद आपको बताएंगे यूरेनियम का है। इक्कीसवां है, अंग्रेजी शब्द इन्वायरमेंट किस भाषा से लिया गया है? तो इसका उत्तर होगा लैटिन भाषा से। फिर इसके बाद बाईसवें नंबर पर ध्वनि प्रदूषण कितने डेसिबल से ऊपर माना जाता है? तो ये पूछा जाता है कि ध्वनि प्रदूषण किससे बोला जाता है। आपको तो पता होगा कि कोई स्लो से बोले तो उसको ध्वनि प्रदूषण नहीं बोलते। तो इसमें पूछा गया कितना डेसिबल ऊपर हो जाएगा तो उसको ध्वनि प्रदूषण बोला जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप पचासी, ठीक है। तेईसवें नंबर पे आ जाते हैं, शून्य का आविष्कार किस देश में हुआ? तो शून्य का आविष्कार किस देश में हुआ? तो हमारा भारत महान भारत में हुआ है शून्य का आविष्कार, ठीक है। फिर इसके बाद आ जाते हैं, नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो इसमें पूछा गया जो नीली क्रांति है वो किस देश से संबंधित, सॉरी किससे संबंधित है? तो यहाँ पे आप बता देंगे कि मछली उत्पादन से, नीली जो होती है क्रांति वो मछली उत्पादन से संबंधित है। पच्चीसवें नंबर पे आ जाते हैं, हरित क्रांति किससे संबंधित है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि जो हरित क्रांति है वो कृषि से संबंधित होती है, कक्षा चार पाँच के सब्जेक्ट कृषि में है। इसके बाद आ जाते हैं छब्बीसवें नंबर पर, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? तो जो भारत में हरित क्रांति के जनक हैं वो एम एस स्वामीनाथन हैं, ठीक है। इसके बाद सत्ताईसवें नंबर पे आ जाते हैं, विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन थे? इसमें पूछा गया है कि विश्व में जो हरित क्रांति है उसका जनक कौन है? तो यहाँ पे आप बताएंगे नॉर्मन बोरलाग, नॉर्मन बोरलाग जो हैं वो विश्व के हरित क्रांति के जनक थे, राइट। इसके बाद अट्ठाईसवें नंबर पे आते हैं, नॉर्मन बोरलाग किस देश के रहने वाले थे? तो जो नॉर्मन हैं वो किस देश के रहने वाले थे? तो आप बताएंगे यूएसए, ठीक है। इसके बाद उनतीसवें पे आ जाते हैं, हरित क्रांति के बाद किस फसल के उत्पादन में वृद्धि हुई? तो इसमें पूछा गया जो हरित क्रांति है उसके बाद कौन सा ऐसा फसल था जिसको लाभ ज़्यादा हुआ? तो आप बताएंगे गेहूं में। जब से हरित क्रांति आई तो गेहूं का उत्पादन बढ़ गया, राइट। इसके बाद तीसवें नंबर पे आते हैं, गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पे पूछा गया कि जो गंगा है हमारी नदी है और सबसे पवित्र नदी है, आपको पता होगा, तो वो बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो आपको पता चलना चाहिए कि पद्मा जो नाम है उस नाम से गंगा जानी जाती है। इसके बाद आ जाते हैं इकतीसवें नंबर पर, भारत के सर्वाधिक बाघ किस अभ्यारण्य में हैं? तो इसमें पूछा गया है कि जो बाघ होते हैं वो सबसे ज़्यादा कहाँ हैं, भारत के किस जंगल में है, ठीक है। तो आप बताएंगे सुंदरबन में है। कहाँ है? सुंदरबन में। और बत्तीसवें नंबर पे आते हैं, इलाहाबाद में कुंभ मेले का आयोजन किस सम्राट ने किया था? यहाँ पे पूछा गया कि जो इलाहाबाद का मेला होता है कुंभ मेला, उसका आयोजन किसने किया था? आपको पता होना चाहिए, बहुत बड़ा कुंभ आयोजन होता है, आपको पता होना चाहिए। तो उस हिसाब से किसने किया था शुरुआत में, तो आप बताएंगे हर्षवर्धन ने इसका स्टार्ट किया था। फिर रामायण में कितने कांड हैं? रामायण तो बहुत दूर दूर तक विश्व में भी प्रचलित है, तो आप बता सकते हैं कितने कांड हैं? तो आप बताएंगे रामायण में कुल सात कांड हैं। और चौंतीसवें नंबर पे आएंगे, चंपारण में गांधी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो जो चंपारण है उसमें गांधी नामक जो पुस्तक लिखी गई है उसके लेखक कौन है? तो उसका उत्तर होगा दीनानाथ गोपाल तेंदुलकर। इसके बाद पैंतीसवें नंबर पर आएंगे, लक्षद्वीप समूह कहाँ स्थित है? तो ये आपसे पूछा गया जो लक्षद्वीप समूह है वो कहाँ पे स्थित है, तो आप इसका उत्तर देंगे अरब सागर में लक्षद्वीप समूह उपस्थित है, राइट। इसके बाद छत्तीसवें नंबर पर आते हैं, संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। जो संविधान सभा है उसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। सैंतीसवें नंबर पे आएंगे, महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? तो यहाँ आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि महावीर स्वामी जो थे उनका जन्म कब हुआ था? तो महावीर स्वामी का जन्म कोंडा ग्राम में हुआ था, ठीक है, सॉरी कहाँ हुआ था, तो यहाँ पे उनका जन्म कोंडा ग्राम में हुआ था। अड़तीसवें नंबर पे आएंगे, अजंता एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित है? तो इसमें पूछा गया आपसे कि जो अजंता है वहाँ एलोरा की जो गुफा है वो कहाँ स्थित है, तो आप बताएंगे महाराष्ट्र में ना हो, महाराष्ट्र में। इसके बाद उनतीसवें नंबर पे आप आएंगे तो भारतीय संविधान के किस संविधान संशोधन में सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त किया था? तो यहाँ पे पूछा गया भारतीय संविधान जो है, भारतीय संविधान के किस संविधान संशोधन में सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त किया गया था? तो आपका उत्तर होगा छत्तीसवां संविधान संशोधन। जब छत्तीसवां संविधान संशोधन हुआ था तो सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया था। इसके बाद चालीसवें नंबर पर आते हैं, आर्यभट्ट ने किस सिद्धांत की खोज की थी? तो यहाँ पे आप बताएंगे कि जो आर्यभट्ट थे उन्होंने सूर्य सिद्धांत की खोज की थी। इकतालीसवें नंबर पे आएंगे, बुद्ध ने अपना पहला धर्म उपदेश कहाँ दिया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो बुद्ध थे वो अपना पहला उपदेश कहाँ दिए थे? तो आप इसका उत्तर देंगे कि सारनाथ में। बुद्ध जो थे उन्होंने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था। और बयालीसवें क्वेश्चन पे आएंगे, राज्यसभा में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो राज्यसभा में कुल 250 सदस्य होते हैं। फिर तिरसठवें में राज्यसभा का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है?
तो आप इसका आंसर देंगे अनुच्छेद 80 में राज्यसभा का वर्णन जो हुआ है उसका अनुच्छेद है, ठीक है। और उसके बाद लोकसभा में कुल कितने सदस्य होते हैं या हो सकते हैं? तो लोकसभा में कुल पाँच सौ बावन सदस्य तक हो सकते हैं। फिर पैंतालीसवें नंबर पर आएंगे, लोकसभा का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो लोकसभा का वर्णन जो है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? इक्कीसवें, ठीक है। और उसके बाद आता है छियालीसवां नंबर, सबसे ज़्यादा प्रदूषित नगर है। तो पूछा गया है कि जो सबसे ज़्यादा प्रदूषित नगर है वो कानपुर है, हमारे लखनऊ में, ज़्यादा दूर नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद सैंतालीसवें नंबर पर सर्वाधिक ऑक्सीजन देने वाला पेड़ कौन सा है? तो आपसे पूछा गया जो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन देता है वो कौन सा पेड़ है? तो आपका आंसर होंगे पीपल। पीपल जो होता है सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन आपको देता है। अड़तालीसवें नंबर पे आएंगे, भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है? तो भारत की राष्ट्रीय नदी गंगा है, गंगा नदी फेमस है, आपको तो पता है, बताने की जरूरत नहीं है। उनचासवें नंबर पे आएंगे, भारत में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? इसमें पूछा गया है कि भारत में कौन सी प्रकार की जलवायु पाई जाती है, तो यहाँ पे आप बताएंगे मानसून। कौन सी जलवायु पाई जाती है? मानसून। पचासवें नंबर और लास्ट क्वेश्चन, टॉप फिफ्टी का लास्ट क्वेश्चन, और उसका आंसर रहेगा सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? इसमें कोई डाउट नहीं है, केरल है। तो केरल जो है वहाँ पे सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग पाए जाते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट रहेगी। और अगला जो वीडियो आएगा राष्ट्रीय गौरव का, उसके बाद BA BSc सबका आपको मेरे यूट्यूब चैनल माध्यम पे मिलता रहेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको मिलेंगे। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए दिल से धन्यवाद।
हाय फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करें और प्लीज़ बेल आइकन को भी प्रेस करें। Thank you.